नमस्कार, मैं हूं नंदिता कुडेशिया और आप देख रहे हैं DNP India. तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है और राजधानी काबुल पे भी धीरे धीरे उनका शिकंजा कसता जा रहा है। अफगानिस्तान की सत्ता को हड़पने के लिए अब वो शांतिपूर्ण ट्रांसफर का सिर्फ दिखावा कर रहे हैं। न्यूज एजेंसी एपी ने एक तालिबान नेता के हवाले से बताया कि जल्द ही प्रेसिडेंशियल पैलेस से इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान का ऐलान किया जाएगा। सितंबर 2001 से पहले तालिबानी हुकूमत के दौरान देश को यही नाम दिया गया था। तालिबान इससे पहले 1996 से लेकर 2001 तक अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज रहा। तब तालिबानी नेता मीडिया से दूरी बनाए रहते थे। 20 साल बाद हालात बदल चुके हैं। तालिबान के प्रवक्ता अब नेताओं का पैगाम अफगानिस्तान और पूरी दुनिया तक पहुंचा रहे हैं। दुनिया को तालिबान के शासन का नया मॉडल बता रहे हैं। अफगानिस्तान में तालिबान की जड़ें इतनी मजबूत हैं कि अमेरिका के नेतृत्व में कई देशों की सेना के उतरने के बाद भी इसका खात्मा नहीं किया जा सका है। तालिबान का प्रमुख उद्देश्य अफगानिस्तान में इस्लामिक अमीरात की स्थापना करना है। तो अफगानिस्तान में सत्ता परिवर्तन लगभग तय ही है और इसके लिए इसकी प्रक्रिया की शुरुआत भी कर दी गई है। तालिबान ने देश की सीमा पर कब्जा कर लिया है, काबुल में एंट्री भी कर ली है। नई अंतरिम सरकार के अंतरिम प्रमुख के रूप में अली अहमद जलाली का नाम सबसे आगे चल रहा है। अफगानिस्तान में पावर ट्रांसफर के लिए अफगानिस्तान के राष्ट्रपति भवन ARG में बातचीत चल रही है। आपको बताते हैं कि अफगानिस्तान में सुरक्षा बलों की क्या संख्या है। अफगानिस्तान के सुरक्षा बलों में अधिकारियों की अधिकृत संख्या 3,52,000 है। जुलाई 2020 तक अफगानिस्तान के रक्षा मंत्रालय में अधिकारियों की संख्या 1,85,478 थी। इसके तहत सेना, वायुसेना और स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेस आती हैं। अफगानिस्तान के आंतरिक मंत्रालय में ये संख्या 1,03,224 है। इसके तहत विभिन्न पुलिस बल आते हैं। इन्हें मिलाएं तो सुरक्षा बलों की कुल अधिकारियों की संख्या 2,88,702 बैठती है। साल 2019 में जारी किए गए अफगान नेशनल आर्मी के आंकड़ों के अनुसार अफगानिस्तान की सेना में करीब 1,80,000 सैनिक हैं। इसमें तालिबान के सदस्यों की तय संख्या के बारे में कुछ पुख्ता जानकारी नहीं है, फिर भी माना जा रहा है कि इनकी संख्या लगभग 50,000 के आसपास हो सकती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक कुल तालिबानी सदस्यों की संख्या 2 लाख से अधिक बताई जा रही है। इसमें 60,000 जो हैं वो मुख्य लड़ाके हैं। इसके अलावा 90,000 स्थानीय लड़ाके हैं। लोगों को सामग्री और अन्य सहयोग पहुंचाने वाले लड़ाकों की संख्या दसियों हजार में है। अमेरिका ने साल 2014 में तालिबानी लड़ाकों की संख्या 20,000 बताई थी। तो अब आंकड़ों की अगर तुलना की जाए तो देखा जा रहा है कि तालिबानी लड़ाकों की संख्या में तेजी से इजाफा हो रहा है। तो फिलहाल अफगानिस्तान में क्या क्या हो रहा है आपको बताते हैं। अफगानिस्तान से भागने के बाद राष्ट्रपति अशरफ गनी ने सोशल मीडिया पर एक बयान जारी करते हुए कहा कि देश में रक्तपात रोकने के लिए उन्होंने ये कदम उठाया है। काबुल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सभी कमर्शियल उड़ानों को निलंबित कर दिया गया है। वहां से केवल सैन्य विमानों के संचालन की अनुमति दी गई है। अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति हामिद करजई ने एक वीडियो फेसबुक पर जारी करते हुए अपने प्रशंसकों से कहा है कि वो काबुल में ही रहेंगे।
अमेरिका के देश के सैन्य अभियान के बाद 2001 में करजई देश के नेता बने थे। अमेरिका ने तालिबान के खिलाफ अब तक के सबसे लंबे युद्ध, 2 दशकों तक चले युद्ध को छेड़ा हुआ था। तय कार्यक्रम के अनुसार इस साल के अंत तक सारी अमेरिकी सेना को वापस बुला लिया जाना था। और अब अफगानिस्तान को लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन चौतरफा आलोचना से घिर गए हैं। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने उनके इस्तीफे की भी मांग की है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर वो अमेरिका के राष्ट्रपति होते तो वहां से निकलना बहुत ही अलग और सरलतापूर्वक होता। इस पर जवाबी हमला करते हुए बाइडेन सरकार ने कहा है कि तालिबान और अमेरिका के बीच में समझौता डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल के दौरान ही हुआ। अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी के देश छोड़ के जाने के बाद तालिबान ने काबुल पर कब्जा कर लिया है। तालिबानी लड़ाकों ने शांति बनाए रखने के नाम पर काबुल में प्रवेश किया। अफगानिस्तान में तालिबानी सरकार बनने के बाद से दुनिया भर के देशों ने प्रतिक्रिया देना भी शुरू कर दिया है। अमेरिका का कहना है कि ताकत के दम पर बनी सरकार को वो मान्यता नहीं देते। ब्रिटेन ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। तो कई ऐसे मुस्लिम देश हैं जो अलग अलग प्रतिक्रिया दे रहे हैं तालिबानी सरकार अफगानिस्तान में बनने के बाद। आइए एक एक करके इन पर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ईरान की। अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार आने के बाद सबसे बड़ा खतरा ईरान को है। ईरान की सीमा अफगानिस्तान से मिली हुई है। ऐसे में जब भी अफगानिस्तान में अराजकता फैलती है तो बड़ी संख्या में शरणार्थी ईरान की तरफ रुख करते हैं। बात करते हैं सऊदी अरब की। इस्लामिक दुनिया का सबसे ताकतवर देश सऊदी अरब वहाबी विचारधारा का बड़ा समर्थक है। हालांकि अफगानिस्तान में मौजूदा स्थिति को लेकर अब तक सऊदी अरब ने चुप्पी ही साध रखी है। बात करते हैं कतर की। कतर में तालिबान का राजनीतिक मुख्यालय है। ये वही देश है जिसने तालिबान को दुनिया से संपर्क करने के लिए अपनी जगह दी थी। इतना ही नहीं, कतर ही है जिसके सहयोग की वजह से तालिबान अफगानिस्तान सरकार और अमेरिकी सरकार से बातचीत कर पाया था। अगर कतर अपना समर्थन तालिबान को देना बंद कर दे तो तालिबान का अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर प्रभाव काफी कम हो जाएगा। तुर्की की बात करते हैं। तुर्की के राष्ट्रपति रिसेप तैयब एर्दोगन इस वक्त दुनिया भर में इस्लामिक देशों के नेता बनने की कोशिश कर रहे हैं। एर्दोगन सुन्नी मुसलमान है और तालिबान भी इसी को मानता है। हालांकि काबुल एयरपोर्ट पर तुर्की की सेना को तैनात किए जाने से तालिबान थोड़ा सा भड़का हुआ है। तालिबान ने तुर्की को कई बार अंजाम भुगतने की धमकी भी दी है, लेकिन इधर एर्दोगन लगातार अपने सहयोगी हमदम पाकिस्तान के साथ मिलकर तालिबान को साधने की कोशिश में जुटे हुए हैं। और बात करते हैं पाकिस्तान की। तालिबान और पाकिस्तान के संबंध तो जग जाहिर हैं। तालिबान से अपनी दोस्ती को लेकर ही पाकिस्तान प्रधानमंत्री अमेरिका के साथ डील करते आए हैं और अब सिचुएशन का फायदा उठाकर वो तालिबान को भारत के अगेंस्ट यूज कर सकते हैं। और अब पाकिस्तान मौके का फायदा उठाकर तालिबान को भारत के खिलाफ इस्तेमाल कर सकता है। वैसे भी अफगानिस्तान में नागरिक सरकार पाकिस्तान के लिए सिरदर्द ही बनी हुई थी, क्योंकि उसके भारत सरकार से अच्छे संबंध थे। बात करते हैं भारत की, तो फिलहाल भारत ने बहुत सारा निवेश किया है अफगानिस्तान में, लेकिन फिलहाल जो स्थिति चल रही है उसमें भारत की प्राथमिकता ये है कि जो भी नागरिक, भारतीय नागरिक इस वक्त अफगानिस्तान में फंसे हुए हैं उनको बाहर निकाला जाए। अब आगे की रणनीति क्या होती है ये देखना बहुत ही दिलचस्प होगा। हमारी इस रिपोर्ट के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और अब तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। नमस्कार।